नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DELHI POLICE HEAD CONSTABLE का जो नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में। तो डिटेल में हम पूरी जानकारी आपको देंगे और आप हैंडीकैप हैं तो साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि दिव्यांगजनों से और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सभी तरह की जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाती है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को हम। देखिए आपका दिल्ली पुलिस का नोटिफिकेशन है जो कि आपका सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस से लगा करके सोलह छः दो हज़ार बाईस तक आपका फॉर्म इसमें भरा जाएगा। इसके अलावा लास्ट डेट आपकी जो अट्ठारह छः रहेगी ऑफलाइन चलान, और सत्रह छः आप तक जो है आप इसमें फॉर्म को भर दीजिएगा। उसके अलावा आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा जो कि करेक्शन फॉर्म रहेगा इक्कीस छः दो हज़ार बाईस से पच्चीस छः दो हज़ार बाईस तक। सितंबर में आपका जो है एग्ज़ाम इसमें हो सकता है। चलिए आगे बात करेंगे इसमें हम, ठीक है। इसमें देखिए आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा जो कि आपको पास किया जाएगा फिजिकल मेजरमेंट के लिए कितने ट्वेंटी टाइम्स। चलिए इसमें देखिए विकलांगों का क्या किस तरीके से रोल रहेगा वो भी हम पूरी आपकी इसमें जानकारी देंगे। आपकी जो पे मैट्रिक्स है ये लेवल फोर की वैकेंसीज हैं, लगभग आपका जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लगा करके टोटल आपका इक्यासी हज़ार सौ तक आपकी इसमें सैलरी बेस रहेगा। यहाँ आपकी सारी इसमें वैकेंसीज दी हुई हैं। देखिए वैकेंसीज आपकी जो ओपन वैकेंसीज हैं, कैटेगरीज टोटल आपकी पाँच सौ तीन आपकी इस तरीके से वैकेंसीज हैं, और एक्स सर्विस मैन में आपकी छप्पन वैकेंसीज हैं, टोटल फाइव फाइव नाइन आपकी इसमें वैकेंसीज हैं। अब इसमें नीचे देखिएगा आउट ऑफ फाइव जीरो थ्री जो ऊपर वाली ये ओपन वैकेंसीज हैं इसमें से देखिएगा क्या कहा है इन्होंने कि पाँच सौ तीन वैकेंसीज जो हैं अंडर ओपन कैटेगरी, पंद्रह vacancies are reserved for person with disability P W D, locomotor disability of forty percent and their one or both leg affected. ठीक है, आइदर वन और दोनों आपका जो है, और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपका किस से होना चाहिए, फोर्टी परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए। Their post will be civilian in nature and they will not wear uniform of Delhi Police. The candidate having such, uh, disability certificate at the time of applying for the post of considered. तो यानी कि इसने कहा है कि आपको जो ड्रेस है वो दिल्ली पुलिस की ड्रेस नहीं दी जाएगी, यूनिफॉर्म आपको दी नहीं जाएगी, क्योंकि क्लरिकल की जॉब है और इसमें आपके लोकोमोटर डिसेबिलिटी ही इन्होंने कहा है चलेंगे, वो आपके वन लैख या फिर बोथ लैख दोनों से अगर अफेक्टेड हैं, किसी भी से, या तो एक लैख से या बोथ लैख से अफेक्टेड हैं, तो फिर उसमें वो आपका कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से आप HEAD CONSTABLE फीमेल की इन्होंने बात की है, फीमेल में आपकी दो सौ छिहत्तर वैकेंसीज़ हैं, जिसमें से दो सौ छिहत्तर में से आपकी टोटल आठ वैकेंसीज आर रिजर्व हैं फॉर किसके लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए, और locomotor disability of forty percent and above. ठीक है, वही सेम इन्होंने इसमें भी कहा है। The civilian nature in will will not be uniform of Delhi Police. Delhi Police का आप इसमें कोई यूनिफॉर्म नहीं दिया जाएगा। बाकी इसमें नीचे आपका दिया हुआ है कि टेन परसेंट वैकेंसीज किसके लिए है और आपकी टोटल इसमें कितनी कितनी वैकेंसीज जो हैं रिजर्व हैं, ये सब इन्होंने इसमें बताया हुआ है। चलिए नेशनलिटी आपकी दी हुई है, एज देख लीजिएगा आप, टोटल एज क्राइटेरिया इसमें कितना रहने वाला है। एज आपकी जो है अट्ठारह से पच्चीस होनी चाहिए एज लिमिट। पाँच साल का आपको देखिए नीचे जो एस सी कैटेगरी है उनके हिसाब से नीचे मैं आपको बता भी दूंगा कि किस में कितना आरक्षण कहाँ तक मिलता है, यानी कि आपको छूट कैसे कैसे मिलेगी। देखिए अठारह से पच्चीस तो नॉर्मली है ही आपकी, उसके अलावा एस सी एस टी को पाँच साल की का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओ बी सी को तीन साल का मिलेगा, पी डब्ल्यू डी अगर आपका जनरल कैटेगरी से है तो दस साल का रिजर्वेशन मिलेगा, P W D O B C है तो तेरह साल का, P W D S C S T है तो पंद्रह साल का, ex serviceman three years after deduction of the. ठीक है, हाइट देखिए, हाइट और चेस्ट की जो बात है वो जो हैंडीकैप है उनके लिए नहीं है आपकी जो, ठीक है, लक्ष्य आपकी हाइट होनी चाहिए इस तरीके से, यानी कि जो फिजिकल होता है वो आपका हैंडीकैप का फिजिकल नहीं होता, फिजिकल मेजरमेंट उनका नहीं होता। ठीक है, और चलिए आगे हम बात करते हैं, इसमें टाइपिंग है, इसमें आपकी देखिएगा qualification candidate and pass from qualification at the time of the post, speed in English thirty per word या स्पीड इन हिंदी आपकी पच्चीस वर्ड, टेन प्लस टू इसमें जो है आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए। सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो सर्टिफिकेट भी आप लगा दीजिएगा, क्योंकि उसमें इसमें बेनिफिट मिल जाता है, एनसीसी का सर्टिफिकेट है अगर आपके पास। एप्लीकेशन फ़ीस इसकी आपकी सौ रुपये है, और जो एस सी एस टी हैं और आपके जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो उन सभी के लिए क्या है आपका एग्जेम्प्ट है फीस। सेंटर देखिए आप जहाँ का भी डालना चाहें, जो भी नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, जहाँ का भी आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम इसमें क्या है आपके, देखिए कंप्यूटर बेस्ड आपका होगा, all candidate male and female. अब पहले इसमें सब कुछ देखिए रिक्वायरमेंट कैसे कैसे होगी आपकी। ये रहा आपका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन प्रति mode of requirement. The selection process shall consist of the following compulsory test in the given order. Computer based test होगा आपका पहले तो सौ नंबर का, ठीक है। फिर आपका फिजिकल मेजरमेंट होगा, दिल्ली पुलिस के लिए क्वालिफाइंग होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर बेस्ड, और कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट होगा by Delhi police qualifying nature का। All candidate male and female will be put through a computer based examination one and half, ठीक है। नब्बे मिनट में आपको जो है इसमें आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहेगा, conduct at the different centre. The computer based examination will consist of one object type paper, सौ क्वेश्चन एंड सौ मार्क्स। नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपकी पॉइंट फाइव जीरो की, सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर के रहेंगे। The question paper for computer based examination will cover the following subject and will be conducted in Hindi and English only.
ठीक है, आप देख लीजिए इसमें कौन कौन से आपके पास, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। एक तो आपको जनरल अवेयरनेस जीके आपको पढ़नी पड़ेगी, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा, बेसिक अर्थमेटिक स्किल, ठीक है, इसमें आपको जनरल इंटेलिजेंस पढ़ना पड़ेगा, यानी कि रीजनिंग पढ़नी पड़ेगी, इंग्लिश नॉलेज होनी चाहिए आपको बेसिक, और साथ ही साथ आपको कंप्यूटर फंडामेंटल यानी कि कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए। No scribe will be provide person with disability candidate for the examination, कोई भी स्क्राइब इसमें नहीं जाएगा। देखिए काफ़ी अच्छी बात इसमें है, काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो चुका है क्योंकि स्क्राइब इसके अंदर नहीं जाएगा, बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं होगा स्क्राइब। डेट एग्जामिनेशन इसके आपके टेंटेटिव चेंज हो सकती है, वो सब इन्होंने कहा है। रीचेकिंग है, no provision revolution rechecking in the examination, no considerable, ठीक है, वही सब चीज़ें इन्होंने जैसे सभी एग्जाम्स के अंदर दिए होते हैं। आपका इसका, इसका सिलेबस देख लीजिएगा क्या क्या है इसमें। आपका टाइम एंड वर्क, ग्राफ्स, आपके क्वाड्रेटिक ट्रायंगल, ठीक है, आपका सारा कुछ इसमें सर्कल दिया हुआ है, हाइट एंड डिस्टेंस है, यानी कि एडवांस मैथ भी इसमें आपका शामिल है, ट्रिग्नोमेट्री है। तो जैसे सी जी एल का पेपर आता है सेम ऐसे ही तरीके का पेपर इसमें बनेगा जैसे सी एच एस एल का पेपर होता है, यानी कि रीजनिंग है इसमें आपकी, इंग्लिश है और कंप्यूटर है आपका इसके अंदर। एज आपकी इस तरीके से देखिए, मेल कैंडिडेट अगर अप टू थर्टी ईयर्स है तो रेस होगी आपकी सात मिनट में, और लॉन्ग जंप है इसमें, हाई जंप है आपका। फीमेल कैंडिडेट के लिए अलग है जो कि, ठीक है, इस तरीके से। और ये सब कुछ आपका दिव्यांगजनों के लिए नहीं होता भाई। ये रहा इसमें देखिएगा, shall be re examine for physical efficiency, इसके बारे में तो ये, ये आपका the female candidate who either pregnant or give baby have to remain the PET not be allowed participate in physical endurance test and shall be declared impaired and fit until the over. ठीक है, ये तो उसके लिए जो आपका जो फीमेल प्रेग्नेंट है। फिजिकल मैनेजमेंट दिया हुआ है इसमें, चेस्ट वगैरह आपकी हाइट वगैरह ये सब देखिए, ये रहा आपका, ठीक है, बिल्कुल ये रहा पॉइंट नंबर बीस जिसे हम ढूंढ रहे थे पॉइंट नंबर बीस में। No physical instrument and measurement test for person with disability candidates. The person disability candidate male प्रति female shall be exempt for physical endurance and measurement test. ठीक है, उसमें आपका मेजरमेंट टेस्ट नहीं होगा। मेडिकल स्टैंडर्ड आपका बोथ आईज होनी चाहिए six upon twelfth with और without glasses, no relaxation as allowed to any category of candidate on this count. For person with disability इसमें आपके कोड दिए हुए हैं, कोड में वर्क आपका जो एफ है वो आपके यानी कि जो आपकी फिंगर है वो सही काम करनी चाहिए। फॉर परमानेंट पुलिंग पुशिंग आपको लिफ्ट एल से बेंडिंग, ठीक है, ऑन बेंच या चेयर, आप बेंच या चेयर पर होनी चाहिए। Both leg affected but not arms, यानी कि आपके बोथ लेग तो आपकी अफेक्टेड हो लेकिन आपके जो आर्म है वो अफेक्टेड नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इसमें जो है आप बोथ लेग वाले भी इसमें काउंट हो जाएंगे। फिजिकल मेजरमेंट के बारे में ये सब दिल्ली पुलिस का है जो कि आमतौर पर जो नॉर्मल कैंडिडेट है। Number setting right measurement select in bold, तो ये सब उन्होंने तरीका बताया हुआ है आपका कि किस तरीके से आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
कॉल लेटर वगैरह आपका। तो बस यही जानकारी थी जो कि दिव्यांगजनों के लिए थी। इसमें दिव्यांगजनों की जो वैकेंसीज़ हैं वो बिल्कुल हैं। इसमें एच एच और वी आई और एम डी कैटेगरी नहीं है, जबकि इसमें आपका लोकोमोटर डिसेबिलिटी कैटेगरीज है जो कि बोथ लेग और वन लेग से अफेक्टेड होनी चाहिए, आर्म से अफेक्टेड नहीं होनी चाहिए। तो ये वैकेंसीज जो आपके बोथ लेग हैं उनके लिए है जो कि बोथ लेग से अफेक्टेड है, और जो कि साथ ही साथ वन लेग से अफेक्टेड है उन लोगों के लिए ये वैकेंसीज हैं। इसके अलावा यानी कि क्लरिकल की जॉब है, एक तरीके से जो बैठ करके वर्क कर सकते हैं, जो इसमें यूनिफॉर्म आपको नहीं दी जाएगी दिल्ली पुलिस के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो इस चैनल पर बने रहिएगा। इसी तरीके की जानकारी आपको चाहिए तो दिव्यांगजनों से रिलेटेड या फिर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड तो हमारे चैनल पर जरूर बनिएगा, बने रहिएगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।